हेलो बच्चों, आज हम लोग अपने काव्य खंड का सातवां चैप्टर, जिसे सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अजय जी ने लिखा है, उसे पढ़ेंगे। परंतु उससे पहले उनके जीवनी से जो important पॉइंट्स है, जो सीधे एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहला important पॉइंट कि अजय जी का जन्म कब हुआ था? तो 7 मार्च 1911 में। कहाँ पर? तो कसाया कुशीनगर यानी कि उत्तर प्रदेश में हुआ था। लेकिन वो मूल निवासी पंजाब के थे। अज्ञेय की माता का नाम क्या था? वंती देवी। और पिताजी का नाम डॉक्टर हीरानंद शास्त्री था। जो उनके पिता का नाम है वो एग्ज़ाम में भी पूछा जा चुका है, तो आप ट्राई करना कि कम से कम लेखक के जीवनी के बारे में, वो कब जन्म लिए, उनकी माता का नाम और पिता का नाम क्या था, ये हमें याद रहे। फिर अज्ञेय की प्रारंभिक शिक्षा लखनऊ में घर पर हुई थी। उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा 1925 में पंजाब विश्वविद्यालय से और इंटर 1927 में मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से की थी। अगर बात करें बीएससी तो उन्नीस सौ उनतीस में की थी। तो हमारे लिए ये उतना ज़्यादा important नहीं है, लेकिन कम से कम उनकी जो प्रारंभिक शिक्षा थी, मैट्रिक कहाँ से किए थे, ये हमें जानना जरूरी है। चलते हैं आगे। तो अजय बहुभाषाविद थे। बहुभाषाविद बोलने का मतलब जिन्हें बहुत सारे भाषाओं का ज्ञान हो, जैसे उन्हें संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी, फारसी, तमिल, इतने सारे भाषाओं का ज्ञान था, इसलिए उन्हें बहुभाषाविद कहा गया। जिन्हें बहुत सारे भाषाओं का ज्ञान हो उसे हम लोग बहुभाषाविद कहते हैं। तो उन्हें संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी, फारसी और तमिल का भी ज्ञान था, इसलिए उन्हें हम लोग बहुभाषाविद कहते हैं। फिर उनकी कृतियाँ क्या क्या है, मतलब उनकी रचनाएं क्या है। तो ऐसे तो उनकी बहुत सारी रचनाएं, पर हमारे लिए important कौन है? तो हमारे लिए उन, important उनमें से एक है सदा नीरा। आपको याद रखना है कि अजय जी ने सदा नीरा नामक काव्य लिखा था और जो हमारा चैप्टर है Hiroshima, वो भी सदा नीरा से ही लिया गया है। तो सदा नीरा यहाँ पर एक बहुत ही important चैप्टर है जो आपको याद रखना चाहिए। फिर हमारे लिए क्या important है उनकी इतनी सारी रचनाओं में, तो जितने भी सप्तक होते हैं, जैसे तार सप्तक हुआ, दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, चौथा, पुष्पकर्णी, रूपांबरा, ये सारे के सारे हमारे लिए important है। मैंने कुछ रचनाओं का नाम लिया है, लेकिन इन्हीं रचनाओं को अगर याद करके आप चले जाओगे तो आपसे एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। तो आपको इतना रखना है कि सप्तक का रचना बेसिकली हीरानंद वात्स्यायन जी ने ही किया था। अब आगे चलते हैं कि उन्हें ऐसे तो बहुत सारे पुरस्कार मिले थे, लेकिन उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार ही मिला था, ज्ञानपीठ पुरस्कार सुगा जो दूसरे देश में मिला था, कौन सा देश?
युगोस्लाविया में भी उन्हें बहुत सारे अवार्ड मिले थे और चार अप्रैल उन्नीस सौ सतासी में उनका देहांत हो गया था। तो यहाँ से हमारे लिए इतने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकल कर आ रहे हैं। फिर मैंने जो बताया था कि जितने भी तार सप्तक है वो हमारे लिए important है। उन्होंने हिंदी कविता में प्रयोगवाद का सूत्रपात किया था। तो किसका सूत्रपात किया था? प्रयोगवाद का सूत्रपात किया था। उन्हें सात कवियों, सात को कवि का चयन कर उन्होंने तार सप्तक पेश किया था और बताया था कि कैसे प्रयोग धर्मिता के द्वारा बासीपन से, मतलब वही सारे पुरानी चीज़ों से मुक्त कैसे हुआ जा सकता है। और हमारे लिए जो आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जो हमारा चैप्टर है Hiroshima, वो कहाँ से लिया गया है? सदा नीरा से लिया गया है। तो कुछ इतने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपको समझकर एग्जाम में जाना है। अब चलते हैं हम लोग अपने चैप्टर पर। तो चैप्टर का नाम है Hiroshima. तो Hiroshima को मैं पढ़ाने से पहले ये बता दूँ कि Hiroshima एक जापान का एक शहर था जिस पर परमाणु बम गिराया गया था और जिसके फलस्वरूप वो पूरा का पूरा तबाह हो गया था, लाखों लोगों की मौत हो गई थी। तो उसके बारे में ही Hiroshima है। आप इस चैप्टर को पढ़ने के बाद जाइएगा गूगल पर और लिखिएगा Hiroshima, तो आपको नजर आएगा कि कितना विनाश हुआ था Hiroshima में। तब आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि लेखक इस चैप्टर में क्या कहना चाहते हैं। चलिए अब हम लोग अपने चैप्टर पर आते हैं। तो एक दिन सहसा सूरज निकला, अरे क्षितिज पर नहीं नगर के चौक, धूप बरसी पर अंतरिक्ष से नहीं, फटी कहाँ से? मिट्टी से। कहने का मतलब है कि सूरज तो निकला था लेकिन वो कोई आसमान वाला सूरज नहीं था, वो बम था जो फटने पर इतना तीव्र धूप दे गया, मतलब इतना तीव्र प्रकाश दे गया कि सारे तरफ प्रकाश ही प्रकाश, सारी तरफ उजाला ही उजाला हो गया और कितने लोगों को ही वो मृत्यु के घाट उतार दिया। धूप जैसे बरस गई हो, आग जैसे बरस गया हो, ऐसा कुछ नजर आया। लेकिन कहाँ से? अंतरिक्ष से नहीं, मिट्टी में जैसा ही पटकाया बम, पूरा का पूरा उस पूरे क्षेत्र को पूरा पूरा तबाह कर गया। तो पहले पंक्ति का ये भावार्थ है। चलते हैं दूसरे पंक्ति में। तो इस पंक्ति में अजय जी कह रहे हैं कि छायाएं मानव जन की दिशाहीन सब ओर पड़ी है, वह सूरज नहीं उगा था पूरब में, वो बरसा सहसा बीचों बीच नगर के, काल सूर्य के रथ के पहियों के जो अरे टूट कर बिखर गए हों दसों दिशाओं में। कहने का मतलब है कि वो सूरज कोई पूरब में नहीं उगा था, वो तो मानव के द्वारा बनाया गया एक सूरज था जो जैसा ही फटा चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ तबाही तबाही ले आया, प्रलंकारी तांडव ही तांडव ले आ गया। माना कि सूर्य का जो रथ का पहिया है वो टूट गया है और हर दिशाओं में ऐसा फैल गया है कि हर जगह मृत्यु का तांडव ही तांडव हो रहा है, ऐसा अजय जी कहना चाह रहे हैं। फिर अगली पंक्ति में अजय जी ने कहा है कि कुछ क्षण का वो उदय अस्त केवल एक प्रज्वलित क्षण की दृश्य सोख लेने वाली दोपहरी, फिर छायावाद मानव जन की नहीं, मिट्टी लंबी हो होकर मानव ही सब भाप हो गए, छाया तो अभी लिखी है। यानी कि उसका इतना भयानक प्रभाव था कि जैसा ही वो बम फटा चारों तरफ मृत्यु होना शुरू हो गई और लोग भाप बनकर उड़ गए। इतनी ज़्यादा तपन थी, इतनी ज़्यादा गर्मी थी उस बम में कि लोग सीधा सीधा भाप बनकर ही उड़ गए। जिस प्रकार एक गर्म तवे पर अगर हम लोग पानी डाल दें तो तुरंत उसका पानी भाप बन के उड़ जाएगा, ठीक उसी प्रकार जैसा ही बम फटा सारा के सारे की तरफ पूरा का पूरा जितना भी आदमी थे सारे के सारे भाप बन के उड़ गए और उनकी छाया ही सिर्फ रह गई। इतना खतरनाक वो विस्फोट था। झुलसे हुए पत्थरों पर, उजड़ी सड़कों की गज पर मानव का रचा हुआ सूरज मानव को ही भाप बनाकर सोख गया। पत्थर पर लिखी हुई यह जली हुई छाया मानव की साक्षी है। यानी कि जो से हम लोग सूर्य समझ रहे थे वो बेसिकली एक बम था जिसने सभी को भाप बनाकर उड़ा दिया। लाश तक नहीं बची उस इतनी भयंकर बम्बार्डिंग हुई थी कि लोगों की लाश तक नहीं बची, सारे के सारे बिल्कुल एक तरह से भाप बनकर उड़ गए। तो यही जापान का विध्वंसकारी घटना दिशाहीन मानव के कुकृत्य का साक्ष्य है, यानी कि खराब काम का साक्ष्य है कि किस प्रकार एक मानव ने ही दूसरे मानव की जान ले ली। तो यही था इस चैप्टर का भावार्थ। तो मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहे। All the very best.